नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त हरीश गौड़ और आप देख रहे हैं theindianpulse. दोस्तों, बात कर रहे हैं चार्टर्ड अकाउंटेंट्स के आंदोलन के बारे में। इस समय छः दिन से चार्टर्ड अकाउंटेंट्स का आंदोलन चल रहा है गुरुग्राम में। कल इस आंदोलन की आग देश के बाकी हिस्सों में भी फैल गई और न सिर्फ दिल्ली में बल्कि मेरठ, पटियाला, अलवर, उदयपुर में भी आंदोलन किए गए जीएसटी डिपार्टमेंट के विरोध में। आंदोलन क्यों हो रहा है वो भी बता देते हैं। दो चार्टर्ड अकाउंटेंट्स को इलीगल तरीके से गिरफ्तार किया गया जीएसटी डिपार्टमेंट के द्वारा, उसके विरोध में यह आंदोलन शुरू हुआ और अब ये आंदोलन भ्रष्टाचार पर जाकर के ठहर गया है। जीएसटी डिपार्टमेंट में फैले घूसखोरी और भ्रष्टाचार को लेकर के चार्टर्ड अकाउंटेंट्स ने कमर कस ली है। तो अब ये आंदोलन सिर्फ दिल्ली, गुड़गांव तक सीमित नहीं है, बल्कि इसके अलावा इस आंदोलन की आग पूरे देश में फैल चुकी है। आपको हम तस्वीरें दिखा देते हैं उदयपुर में किस तरीके से आंदोलन किया गया, वो आपको हम तस्वीरें साझा कर रहे हैं। देखिए कितनी बड़ी मात्रा में वहां पर लोग उपस्थित थे और उन्होंने जीएसटी डिपार्टमेंट के विरोध में अपनी उपस्थिति दर्ज कराई। इसके साथ-साथ मेरठ में हम आपको वीडियो के माध्यम से दिखा रहे हैं, मेरठ में भी जीएसटी डिपार्टमेंट को लेकर के किस तरीके से लोगों में रोष है, तो वो भी उन्होंने जाहिर किया और जीएसटी डिपार्टमेंट के आला अधिकारियों को ज्ञापन सौंपा, जहां पर उन्होंने बताया है कि कैसे उनके CA बंधुओं के साथ ज्यादती की जा रही है। इसके अलावा अलवर और पटियाला की तस्वीर भी आपको दिखा रहे हैं, जहां पर जीएसटी डिपार्टमेंट के विरोध में आंदोलन किए गए। इसके साथ साथ ही मीडिया के बहुत सारे हाउसेस ने इस आंदोलन को कवर किया है। देखिए किस तरीके से हमारे न्यूज़पेपर की फुटेज में कल चार्टर्ड अकाउंटेंट्स का यह आंदोलन छाया रहा। इसके साथ साथ आपको बता दें जो ताज़ा अपडेट्स हैं इस केस के बारे में, वो ये है कि कल शाम कोर्ट ने जमानत रद्द कर दी है उन दोनों CA बंधुओं की जिनको जीएसटी डिपार्टमेंट ने अरेस्ट किया था। अब जो प्रदर्शनकारी हैं उनके पास में दो ही रास्ते बचते हैं। पहला रास्ता, या तो वो सेशन कोर्ट में जाकर के जमानत की फ्रेश अर्जी दायर करें और या फिर वो हाई कोर्ट चले जाएं जहां से उन्हें जमानत मिल सकती है। तो ये दो रास्ते हैं। कल दिल्ली वजीरपुर में एक बड़ी CA मीट हुई है चार्टर्ड अकाउंटेंट्स की, जिसमें काफ़ी सारे अहम फैसले लिए गए हैं। किस तरीके से इस आंदोलन की रूपरेखा आगे चलने वाली है उसको लेकर भी काफ़ी वार्तालाप किए गए और जो लीगल कंसल्टेंसी है इस केस को लेकर उस बारे में भी काफ़ी चर्चाएं की गई हैं। तो अब ये आंदोलन रुकने वाला नहीं है, क्योंकि CA पूरी तरीके से समझौते के मूड में नहीं है। उन्हें न सिर्फ जीएसटी डिपार्टमेंट के उन अधिकारियों का रेजिग्नेशन चाहिए जो अधिकारी इस सब भ्रष्टाचार के मामले में लिप्त थे, बल्कि वो अब जीएसटी डिपार्टमेंट को एक सबक सिखाना चाहते हैं, एक मैसेज देना चाहते हैं, जहां पर वो ये बताना चाहते हैं कि अब जीएसटी डिपार्टमेंट में भ्रष्टाचार नहीं रहेगा। तो ऐसी ही कुछ खबरें जो अभी हमारे बीच में आ रही हैं, उन सबको लेकर हम आपके बीच में आगे भी आएंगे। आप theindianpulse के साथ बने रहिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।